राइगड भारत के 36 गड़ राज्य का एक महत्तपुन सहर है कि अपने इसपात और लोग उत्पादन के लिए पूरे भारत में जाना जाता है राइगड में ही दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा और भारत का सबसे बड़ा इस पंच आयरन प्लांट मौजूद है राइगड सहर की गिंटी राज्य के बड़े वेबसाइक केंदरों में होती है ये सहर चतिसगर की राजधानी नयारएपूर से 270 किलो मिटर दूर और इसके अलावा भारत की राजधानी नयदिल्ली से 1300 किलो मिटर की दूरी पर है राइगार चटीजगर के सबसे तेजी से विक्सित होने वाले सहरों में से एक है लगभग 210 वर्ग किलोमीटर के छेतरा में फैले हुए राइगार सहर की जंग संख्या 2011 की जंगरना के अनुसार दो लाग से उपर थी अबादी के हिसाब से राइगार सहर 36 गर का छटफा सबसे ज़्यादा खनी अबादी वाला सहर है धार्मिक द्रिष्टी कोर से राइगार सहर में 90.20% हिंदू 5.50% मुसलीम 2.99% क्रिश्चन 0.85% सीख अता अन्यधर्म के लोग निवास करते हैं राइगार सहर के साफचरता दर 73.7% है इससे ये पता चलता है कि राइगार सहर के ज़्यादा तरलोग पढ़े लिखे वर्ग के हैं राइगार जीला कुल नौ तवसीलों में बटा हुआ है बारमकेला, खरसिया, उदैपूर, सारंगड, लैलूंगा, घरगोडा, उसौर, तमननारी और राइगार यहास के पन्ने बताता है कि राइगार सहर सोतंतरता से पहले रियासत की राजधानी हुआ करती थी और यह देश की सोतंतरता के बाद रियासत भारत संग में सामिल होने वाली पहली रियासत थी राइगार एक सांस्कृतिक सहर है जो अपने कथक निरित्य और सास्त्रिय संगीत के लिए पूरे भारत में जाना जाता है हर साल गड़ेश चतूर्थी पर भारत के अलग-अलग हिस्सों से संगीत वा मिरित्य कला कार आते हैं और अपनी कला का परदर्शन करते हैं राइगार सहर में विभिन्य परकार के भासाये बोली जाती है लेकिन ज़्यादा तर लोग हिंदी चतिसगरी और ओडिया भासा का प्रयोप करते हैं चाके नजरिये से देखा जाये तो राइगार सहर में मेडीकल कॉलेज, ओपी जिंदल कॉलेज, किरोडीमल गॉर्मेंट पॉले टेकनिक कॉलेज एवं इंजिरिनिंग कॉलेज यहां की सिक्षा संस्थान है रैगर सहर, रेल मार्ग, सडक मार्ग, अर्थात दोनों मार्गों से जुड़ा हुआ है रेल मार्ग, रैगर जिले में कुल आठ रेलवे स्टेशन मौझूद है गरगोरा जक्सन, रुपदेवपूर रेलवे स्टेशन, किरोडी मननागर रेलवे स्टेशन, खरसिया रेलवे स्टेशन, जर्राडी रेलवे स्टेशन, खुद्रलिया रेलवे स्टेशन, जामगाओ रेलवे स्टेशन और रायगार रेलवे स्टेशन जिसमें से राइगाड रेल्वे स्टेशन यहां का प्रमोख रेल्वे स्टेशन है ये रेल्वे स्टेशन राइगाड जिले कहीं नहीं बलकि 36 गड का सबसे व्यस्त एवं बड़े रेल्वे स्टेशनों में से एक है इस railway station पर प्लेट फामों की संख्य तीन है और ये railway station हावडा नागपुर मुंबाई लान पर मुझूद है अमसफर एक्सप्रेस, गितनजाली एक्सप्रेस, बिलासपूर पटना एक्सप्रेस, जनसताब्दी एक्सप्रेस, हीराकॉंड एक्सप्रेस, कर्मभुमी एक्सप्रेस, समरसता एक्सप्रेस, एवं अजाध हिन एक्सप्रेस जैसे कई परमुक गाड़िया राइगार railway station से होक प्राइगरा सहर अपने खुब्षूर्ट प्रयटा किस्थलों के लिए बी पूरे छ главное जाना जयता है। हर साल रखो लोग राएगरा सहर की खुब्सूर्ति को देखने आते हैं। आईए जानते हैं कौन सी परेटर किस्थल है जिनके बिना राइगर सहर का भ्रमर अधूरा है रामजर्णा राइगर से लगभग 18 km दूर रामजर्णा एक 83 किस्थल है जहां आप एक प्राइगर्टिक वाटर फॉर्क का नजारा देख सकते हैं और ये एक बहुत ही खुबसूरत पिकने की स्पॉर्ट भी है सिंगानपूर गुफा राइगर से 20 km के दूरी पर इस्थित 36 गड़ के परसिद गुफाओं में से एक सिंगानपूर गुफा की राइगर के सबसे परसिद इस्थानों में से एक है ये इस्थान राइगर से लगभग 60 km दूर सारंगर में इस्थित है गुमर्दा वन्यजिय अभ्यारने को 36 गड़ के सबसे खुबसूरत इस्थान माना गया है जहां आप विभिन परकार के वन्यजियो को देख सकते हैं जिसमें चिंकारा, जंगली भैं, सोस्त भालू, चोंसिंगा, पहाडी मैना, सियार, हरे कबूतर और जंगली सुआर जैसे कई वन्यजियो का घर है राइगार के इन परेटा की श्थलों के अलावा आप कहीं अन्य परेटा की श्थलों का भी भ्रहमर कर सकते हैं में कम्ला नेहरु पार्क , राएगाड किलर , राभो डेम , गैleader Brand , पहाड मनदीर , बञ्जारी मंदीर , साय मनदीर , बुढ़ी माई मनदीर , शनी मनदीर और चंद्रहाश्सली देवी मनदीर . यहाँ के अन्य प्रमुख दर्शन्य इस्थल है तो दोस्तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कॉमेंट में एक बार जरूर बताना तो दोस्तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जै हिन जै भाराद जै चतिस गार